सवाल हमारे पास है कुछ ऐसा। In a photoelectric effect measurement, the stopping potential for a given metal is found to be V naught volt when radiation of wavelength lambda naught is used. हम इन सब बारे में जानते हैं कि क्या होता है V naught, क्या होता है ये सब, क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट बूस्टर में जो है ये सब सिखा रखा है। यदि आपने कॉन्सेप्ट बूस्टर नहीं देखा है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, तो आपको अभी देखना होगा। कैसे? आप जो है इनकॉग्निटो टैब खोलिए अपने, अपने लैपटॉप में या अपने मोबाइल में और यूट्यूब सर्च कीजिए। यूट्यूब जो है सर्च कीजिए और यूट्यूब पर आप जाएंगे तो आपको यहां पे सर्च करना है NKC sir, और NKC sir search करते ही ये जो चैनल है, चैनल का लिंक सबसे पहले आपको यहां पे मिलेगा। उसके बाद आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है। प्लेलिस्ट सेक्शन के बाद आपको यहां पे मिलेगा physics concept booster. Physics concept booster में आपको यहां पे देखना है, यहां पे आपको मिलने वाला है क्या, photo electric effect. Photo electric effect यहां पे जो तीन लेक्चर्स हैं, ये तीन लेक्चर्स फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के ऊपर डेडिकेटेड हैं। इस सारे लेक्चर्स में मैंने आपको समझाया एक एक बात कि कैसे जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है, फ्रीक्वेंसी में क्या रिलेशन होता है, इनको वेरी करने पर किस तरीके से ग्राफ बनता है, और बहुत सारी बातें यहाँ पे डिस्कस करी हैं। तो आप जरूर जो है चेक करें इस लेक्चर को, बहुत मजेदार लेक्चर है। अब वापस आ जाते हैं यहाँ पे कि रेडिएशन लैम्डा वेवलेंथ का यूज करने पर स्टॉपिंग पोटेंशियल we not के बराबर आता है। तो बताइए रेडिएशन यदि टू लैम्डा नॉट का इस्तेमाल करेंगे सेम मेटल के साथ तो स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना हो जाएगा। तो मैं आइंस्टाइन की इक्वेशन का इस्तेमाल करूंगा तो E into V naught is stopping potential is equal to आपको मिलता है यहाँ पे H C by lambda naught minus of phi naught. Phi naught मान लेता हूं क्या है हमारे पास है, वर्क फंक्शन है। अब यदि वेवलेंथ लैम्डा नॉट की जगह टू लैम्डा नॉट के बराबर इस्तेमाल करते हैं, या इसको H C by two lambda naught यहां पे आ जाएगा, सेम मेटल है तो फाई नॉट सेम रहने वाला है, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बदल जाता है, मैं मान लेता हूं we dash के बराबर हो जाता है। अब हमें निकालना क्या है, स्टॉपिंग पोटेंशियल निकालना है, और ऑप्शंस हमारे पास हैं ये स्टॉपिंग पोटेंशियल हमें निकालना है, ऑप्शन हमारे पास हैं इस तरीके के। तो चलिए निकालना स्टार्ट करते हैं यहां से। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूं कि मैं इन दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट कर देता हूं। दोनों इक्वेशंस को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो यहां पे आएगा आपके पास माइनस, यहां पे आएगा माइनस, यहां पे आएगा प्लस, जोड़ देंगे इसको तो minus phi naught plus phi naught cancel out हो गया। H C by lambda naught minus H C by two lambda naught is equals to E V naught minus V dash, या ई वी डैश लिख सकते हैं।
वन माइनस हाफ यदि करेंगे तो आपको मिलता है हाफ, यानी कि यहाँ पे मिलता है आपको H C upon two lambda naught. और ये वाली जो क्वांटिटी है इसको इधर ले जाइए, इसको इधर ले जाइए, तो आपको मिलेगा E V naught minus of H C divided by two lambda naught is equals to E times V dash. E से पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाता है V dash is equals to V naught minus H C upon two E lambda naught. तो ये हमारे पास आंसर आ जाता है that V dash is equal to V naught minus H C upon two E lambda naught, two E lambda naught, ये आपके पास आंसर आ जाता है। ये सवाल ऑलरेडी बहुत ज्यादा फेवरेट रहा है jee main वालों का, तो आप ये सवाल जो है करके जाएं, प्रैक्टिस जरूर करें अपने आप से, अपने हाथ से जरूर करें सवाल, क्योंकि ऐसे सवाल बहुत ज्यादा देखे गए हैं रिसेंट ईयर्स में। तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। तो यहाँ पे सबसे पहले कि अनअकैडमी Prodigy की तरफ से 20 लाख तक का आप कॉलेज ग्रांट जो है जीत सकते हैं। आपको करना क्या है, आपको एक टेस्ट जो है उसमें अपीयर होना है जो 23 जनवरी 2022 से 22 को हो रहा है 10 ए एम ऑनवर्ड्स। ये class seventh, eighth, ninth, tenth, engineering और मेडिकल एस्पिरेंट जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के हैं उनके लिए होने वाला है और इसमें एक्साइटिंग स्कॉलरशिप और रिवॉर्ड भी होने वाले हैं। ये ऑल इंडिया लेवल पर आप इस टेस्ट में कम्पीट कर रहे होंगे। इस टेस्ट में एनरोल करने के लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live, और कोड जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो आप फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हैं और 20 लाख तक का कॉलेज ग्रांट जीत सकते हैं। और भी इसमें सारे जो हमारे पास यहाँ पे प्राइजेस हैं कि रैंक 1 जिसकी आएगी उसको मैकबुक एयर और रैंक 2 3 आईफोन यहाँ पे मिलेगा, रैंक 4 5 को एप्पल आईपैड और भी बहुत सारे इनाम यहाँ पर मिल सकते हैं आपको यदि आप टेस्ट में अपीयर होते हैं तो। टेस्ट में फ्री है, टेस्ट एकदम फ्री है। अपीयर होने के लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live. उसके बाद यहाँ पे all India mock test series है जिसके बारे में हम ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, जो आपको ले लेनी चाहिए। तो ये जो टेस्ट सीरीज है बेटा, इसमें jee main लेवल के जो क्वेश्चंस हैं वो होंगे और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे टॉप एजुकेटर्स ने क्यूरेट किए हैं अपने हाथों से। और इस टेस्ट को देने के बाद इसकी डिटेल टेस्ट रिपोर्ट भी आपके पास आएगी जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आपके कौन-कौन से एरिया जो हैं वीक हैं। और जो 200 लर्नर्स होंगे, दो, 200 लोग जो होंगे, उनको मौका मिलेगा फ्री पढ़ने का, यानी कि 100% स्कॉलरशिप उनको मिल सकती है। आपको करना क्या है कि आपको एनरोल करना है, कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live, जिससे आप जो है इतने सारी अपॉर्चुनिटीज जो हैं ग्रैब कर सकते हैं। IIT-JEE Combat है, 21 क्वेश्चंस का एक टेस्ट होने वाला है, 60 मिनट्स का, हर संडे होगा और 11 ए एम से स्टार्ट होने वाला है। इसमें मिलेगा क्या क्या आपको ये देखिए, आपको IIT-JEE की क्वालिटी क्वेश्चंस जो है प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। दूसरा, जो रिसेंट सिलेबस है jee main का और एडवांस का, उस पर बेस्ड क्वेश्चंस होंगे और क्वेश्चंस के जो वीडियो सॉल्यूशंस हैं वो एजुकेटर्स द्वारा प्रोवाइड किए जाएंगे। और सेपरेट टेस्ट होगा इलेवेंथ ट्वेल्थ का और थर्टींथ का। इलेवेंथ में इलेवेंथ का सिलेबस, ट्वेल्थ में ट्वेल्थ का और थर्टींथ में इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों का, है ना। और उसके बाद रियल टाइम जो है आपको ए I R यहाँ पर मिलने वाली है, तो आप पता लग सकता है आपको कि आपकी प्रिपरेशन जो है कितने पानी में है और कितने आप अच्छा कर रहे हैं। तो इसका रियलाइजेशन होना भी बहुत ज़रूरी है। और ना सिर्फ ये टेस्ट होगा बल्कि टेस्ट के बाद जो यहाँ पे टॉप रैंकर्स होंगे उनके लिए स्कॉलरशिप और मेडल भी यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। तो फटाफट से आप इनरोल कर लीजिए, आपको कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live और आप इसमें इनरोल कर सकते हैं और इतनी सारी अपॉर्चुनिटी जो है उसे ग्रैब कर सकते हैं। चलिए आप चलते हैं वापस लेक्चर की तरफ। इसके बाद आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके पास है कुछ ऐसा कि एक स्टूडेंट है, it measures the distance covered in the time taken by the body under free fall. Free fall के समय, फ्री फॉल के समय ये टाइम को और डिस्टेंस को मेजर करते हैं, ठीक है। Which was initially at rest, initially rest पे थी बॉडी और उसका फ्री फॉल करवा रहे हैं और डिस्टेंस और टाइम जो है मेजर कर रहे हैं। He uses this data for estimating g. G का वैल्यू निकालने के लिए ये इस्तेमाल करता है इस डेटा का। The acceleration due to gravity if the maximum percentage error in the measurement of the distance and the time are E1 and E2 respectively. यानी कि परसेंटेज एरर, परसेंटेज एरर जो कि मैक्सिमम हो सकता है किसमें, डिस्टेंस में, इन डिस्टेंस, वो किसके बराबर दिया है, E1 के बराबर दिया है। और percentage error in time measurement कितना दिया है आपको, E2 के बराबर दिया हुआ है। और हमें जो है कैलकुलेट क्या करना है, the maximum possible percentage error in the estimation of G. तो यहां पे इन्होंने वर्ड इस्तेमाल किया है मैक्सिमम पॉसिबल, लेकिन यदि नहीं भी किया होता तो भी हम मैक्सिमम ही कैलकुलेट करते, because maximum error का ही कोई सेंस बनता है, मिनिमम एरर तो जीरो ही हो सकता है, कितना हो सकता है। तो हमेशा जो है हम मैक्सिमम एरर ही कैलकुलेट करते हैं ऐसे सवालों में। तो सबसे पहले ऐसे सवालों को सॉल्व करने का तरीका यह है कि आप इंपेरिकल फॉर्मूला लिखें जो इन सारी क्वांटिटीज को रिलेट कर रहा है। तो हम जानते हैं कि यदि किसी बॉडी को हम रेस्ट से रिलीज करते हैं तो उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो मान लेते हैं, और यदि वो एस डिस्टेंस के बराबर ट्रेवल करती है तो एस की वैल्यू हमें मिल जाती है half into G T square. यहां पे मैं डिस्टेंस की बात कर रहा हूं, डिस्प्लेसमेंट नहीं। तो यहां पे डिस्टेंस है which is the magnitude of displacement, this is equals to half into G T square, initial velocity zero के बराबर है। तो यहां से g की वैल्यू मैं लिख सकता हूं g is equals to two S upon T square. अब यहां से एरर वाला रिलेशन लिखा जा सकता है बड़ी आसानी से, that delta G by G into hundred is equals to delta S by S into hundred plus two times delta T by T into hundred. Delta T by T into hundred यहां पे लिखा जा सकता है। तो भाई delta S by S into hundred हमें दिया है percentage error in distance calculation which is E one, और प्लस में two times delta T by T into hundred यानी कि टाइम मेजरमेंट में जो परसेंटेज एरर है विच इज ई टू, तो यहां पे आ जाएगा आपके पास two E two. So this is the maximum percentage error in the measurement of G. हमारा आंसर आ जाता है किसके बराबर, E one plus two E two के बराबर। E one plus two E two के बराबर हमारा आंसर हमें मिल जाता है E one plus two E two, option number B. इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है हमारे पास, if a transverse pulse is created at the topmost point of a uniform rope suspended vertically, then speed of pulse must remain constant. Speed of pulse decreases with constant rate as pulse move downward. Speed of the pulse decreases with increasing rate as pulse moves downward. Speed of the pulse increases with the constant rate as pulse move downward. एक हमारे पास यूनिफॉर्म रस्सी है और उस रस्सी के टॉप मोस्ट पॉइंट पर एक पल्स जनरेट की जाती है, एक डिस्टर्बेंस जनरेट किया जाता है। तो सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि कमेंट सेक्शन में लिखाइए, दिखाइए। अच्छा, यहां पे लिखा हुआ है ट्रांसवर्स टाइप की वेव जो है यहां पर जनरेट होने वाली है, ट्रांसवर्स टाइप की वेव यहां पर जनरेट कर रहे हैं। और हम जानते हैं कि वेव जब स्ट्रिंग से मूव करती है तो उसकी स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, speed of wave is equals to under root of T divided by mu, under root of T divided by mu उसका फॉर्मूला होता है। बिकॉज ये एक यूनिफॉर्म रोप है तो म्यू की वैल्यू जो है कांस्टेंट होने वाली है, इसका मतलब ये वाली क्वांटिटी कांस्टेंट है, तो मैं यहां पे कह सकता हूं कि speed of wave is directly proportional to under root of T, under root of T which is under root of tension. अब इस सवाल को करने के लिए हमें टेंशन का ज्ञान होना चाहिए, यानी वेव जो है वो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन पे डिपेंडेंट हो गई है। अब न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन यदि सही से सीखा होगा तो हम इस सवाल को अच्छे से कर पाएंगे, और जो आपको आता ही है मैं जानता हूं। तो यहां हम बना देते हैं एक रस्सी और यहां बात करते हैं उसकी टेंशन की। तो टेंशन की यदि बात करें तो यहां पे मैं तीन दो पॉइंट ले रहा हूं, एक पॉइंट है यहां पर और एक पॉइंट है यहां पर। इस पॉइंट को नाम दे देता हूं ए, पॉइंट को नाम दे देता हूं बी। ये वाला जो पॉइंट है इस पे टेंशन का मतलब क्या होता है, इस पॉइंट पे टेंशन का मतलब क्या होता है ये आप सोचिए। यदि मैं इस रस्सी को यहां पे ब्रेक कर देता हूं तो इसके नीचे वाला जो पार्ट है और इसके ऊपर वाला जो पार्ट है वो एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगा रहे होते हैं। ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट को पुल करता है, ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट को पुल करता है। तो जो पुलिंग फोर्स इस पॉइंट पर इन दोनों रस्सियों के बीच में लग रहा है, that force is called tension force. तो इसके ऊपर एक टेंशन लगेगा ऊपर की तरफ, इसके ऊपर टेंशन लगेगा ऊपर की तरफ, इस पर टेंशन लगेगा नीचे की तरफ, और टेंशन यहां पे हमने दिखा दिया है।
सिमिलरली यदि ए पॉइंट पे टेंशन की यदि आप बात करें तो टेंशन का मतलब यहाँ पे क्या होगा कि इस पॉइंट से जस्ट ऊपर का जो पोर्शन है, इस पॉइंट से नीचे का जो पोर्शन है, वो एक दूसरे को कितने फोर्स से खींच रहे हैं। तो यदि ए पॉइंट पे टेंशन की यदि बात करें तो ए के नीचे वाला जो हिस्सा है उसके ऊपर एक पुलिंग फोर्स लग रहा होगा ऊपर की तरफ टी ए के बराबर, और जो ऊपर वाला हिस्सा है उसके ऊपर नीचे की तरफ एक पुलिंग फोर्स लग रहा होगा टी ए के बराबर। यहाँ पे जो फोर्स है उसे टी बी के बराबर मैं बोल देता हूं। अब टी ए टी बी में बड़ा कौन है ये आप देखिए, नीचे वाले पार्ट का इक्विलिब्रियम मैं लिख रहा हूं, तो नीचे जो है फोर्स लग रहा है एम जी के बराबर, और ये एम जी किसके बराबर होना चाहिए, टी ए के बराबर होना चाहिए। ये जो टी बी है इस किसके बराबर होना चाहिए, एम जी के बराबर होना चाहिए। तो ये टेंशन इसके एम जी के बराबर है, ये टेंशन इसके एम जी के बराबर है। अब एम जी एम जी को कंपेयर कीजिए, किसका एम जी ज्यादा है, ये छोटा पार्ट है तो इसका मास कम होगा, ये बड़ा पार्ट है तो इसका मास ज्यादा होगा। इसका मतलब ये टेंशन ज्यादा है और ये वाली जो टेंशन है कम होने वाली है, ये वाली जो टेंशन है कम होने वाली है। तो यहां से हमें समझ में आ गया मैथमेटिकल एनालिसिस करके कि कौन सा टेंशन ज्यादा है, कौन सा टेंशन कम होगा। एक और नो ब्रेनर मैं आपको समझा रहा हूं कि आपने मूवी जरूर देखी होगी धमाल, नहीं देखी तो कोई बात नहीं, ठीक है, ऐसा नहीं लेक्चर छोड़ के धमाल मूवी देखने चले गए। तो आपने बहुत सारी मूवीज में एक सीन देखा होगा कि यहां पे क्लिफ होती है, यहां पे एक इस तरीके की क्लिफ होती है, और कैसे ना कैसे करके कोई भी स्टूपिड रीजन की वजह से एक बंदा जो है यहां पे लटक जाता है, एक पर्सन जो है यहां पे लटक जाता है इस तरीके से, और फिर उसके बाद और भी लोग जो है गिरते जाते हैं और उसके पैरों पे लटकते जाते हैं। तो यहां पे पर्सन वन लटक गया, यहां पे दूसरा पर्सन लटक गया इसके पैरों को पकड़ के, और इसके पैरों को पकड़ के एक तीसरा बंदा जो है ऐसे लटक जाता है, इसके पैरों को पकड़ के एक चौथा बंदा यहाँ पे लटक जाता है, उसके बाद पांचवा बंदा लटक जाता है, उसके बाद छह बंदे लटक जाते हैं। तो मुझे बताइए कि सबसे ज्यादा दर्द कौन से पार्ट में कौन से पर्सन के हो रहा होगा? तो मैं साफ-साफ कह सकता हूं, एक कॉमन सेंस है, आप ये इमेजिन कर सकते हैं इस सिचुएशन में खुद को डालकर कि किस आदमी को सबसे ज्यादा दर्द हो रहा है। सबसे ज्यादा दर्द हो रहा है इस वाले पर्सन को, और उसके भी हाथ में दर्द हो रहा है, उसके हाथ में दर्द हो रहा है कि यार इतने सारे लोग मेरे से जुड़े हुए हैं, तो सबसे ज्यादा टेंशन किसको है, इसको है। और सबसे कम टेंशन में पूछूं किसको है, सबसे ज्यादा दर्द किसको है, मैं मेंटली टेंशन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं फिजिकल टेंशन की बात कर रहा हूं। तो सबसे कम जो फिजिकल टेंशन है वो इस पर्सन को है, इस पर्सन को सबसे कम टेंशन है, इसके पैर में कोई भी दर्द नहीं है, इसके पैर में कोई भी दर्द, सबसे कम दर्द है कह सकते हैं, सबसे कम दर्द है। तो ये एक यूनिफॉर्म रोप की तरह इसको ट्रीट किया जा सकता है। तो सबसे कम टेंशन नीचे होती है, सबसे ज्यादा टेंशन होती है ऊपर। तो नीचे से ऊपर जाने पर टेंशन जो है इंक्रीज होती रहती है। ऐसे मैं इस, इस, आ, रोप के बारे में कह सकता हूं कि टेंशन जो है नीचे से ऊपर जाने पर बढ़ रही है, नीचे से ऊपर जाने पर टेंशन जो है बढ़ रही है।
तो टेंशन ऊपर ज्यादा है तो जब यहाँ से डिस्टर्बेंस क्रिएट किया जाएगा तो यहाँ पे जो स्पीड है वो ज्यादा होने वाली है और यहाँ पर जो वेव की स्पीड है वो कम होने वाली है। तो हमें एक पार्ट तो पता चल गया है कि speed of the wave will be more at here and less at here, या कह सकते हैं कि डिक्रीज होगी ऊपर से नीचे आएगी जब। तो ऑप्शन हमारे पास ये गलत हो जाता है, ऑप्शन हमारे पास ये गलत हो जाता है। अब हमारे पास ऑप्शन है बी और सी। बी में दिया हुआ है कि इसका जो रेट है डिक्रीज होने का वो कांस्टेंट है, और ये कह रहे हैं कि डिक्रीज जो है वो एक इंक्रीजिंग रेट से डिक्रीमेंट हो रहा है, इंक्रीजिंग रेट से डिक्रीमेंट हो रहा है। तो बेसिकली ये एक्सेलरेशन के बारे में जानना चाह रहे हैं कि स्पीड जो है वो किस तरीके से चेंज हो रही है, किस तरीके से डिक्रीज हो रही है। एक्सेलरेशन के बारे में जानना चाह रहे हैं, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है या एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। तो उसके लिए हमें स्पीड निकालनी होगी किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर। तो यहाँ पे आप मान लीजिए ऊपर से मैं बात कर रहा हूं एक्स डिस्टेंस पर, एक्स डिस्टेंस पर बात कर रहा हूं, तो इस पार्ट पे जो टेंशन है वो हम निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से कि नीचे वाला जो पार्ट है इसका लेंथ होने वाला है L minus x, total length L मान लिया। तो इस वाले पार्ट का जो मास है वो हो जाएगा आपके पास m by L into L minus x into g. ये ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया, ये हो गया आपके पास टेंशन। तो टेंशन की वैल्यू आपको मिल जाती है किसके बराबर, m by L into L minus x into g. तो ये मिल जाएगा आपके पास m g one minus x upon L. तो यहाँ से आपको स्पीड मिल जाती है v wave is equal to under root of T by mu, under root of T by mu या एम बाई एल इसे लिखा जा सकता है। तो एम से एम जो है कैंसिल आउट हो गया और आपको यहाँ से मिल जाता है अंडर रूट ऑफ जी और यहाँ पे मिल जाएगा आपके पास L minus x, under root of g L minus x. ये आपको स्पीड मिल जाती है, ये आपको स्पीड मिल जाती है। और यहाँ से भी पता चल रहा है कि x को इंक्रीज करने पर, x को इंक्रीज करने पर ये क्वांटिटी डिक्रीज हो रही है, इसका मतलब स्पीड ऑफ वेव डिक्रीज होती जा रही है। तो आप क्या करेंगे, अब इसको डिफरेंशिएट कर देंगे। तो डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको मिलता है dv by dt, आपको मिलता है dv by dt is equal to, dv by dt is equal to, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो अंडर रूट x का डिफरेंशिएशन आता है one upon two under root x, यानी चेन रूल का इस्तेमाल कर रहे हैं, one upon two under root of g L minus x, फिर इस ब्रैकेट का डिफरेंशिएशन होगा तो आपको मिलता है g into one zero minus one, और फिर x का डिफरेंशिएशन होगा तो आएगा आपके पास dx by dt, आपको यहाँ पे मिलेगा dx by dt, और dx by dt हमारे पास है वेलोसिटी ऑफ वेव के बराबर। तो आपको यहाँ से मिलता है minus of g divided by two times under root of g into L minus x, और यहाँ पे स्पीड को मल्टीप्लाई करना होगा which is itself g L minus x, L minus x का अंडर रूट। तो ये और ये आपस में कैंसिल आउट हो जाता है, dv by dt जो है आपको मिल जाता है किसके बराबर, minus of g by two के बराबर। यानी कि जो एक्सेलरेशन आया है, यानी कि जो रेट है डिक्रीज होने का, वो आ रहा है g by two के बराबर, which is a constant value. तो इसका मतलब ऑप्शन में आप देखिए फटाफट से कि speed of the pulse decreases with constant rate as pulse move downward. बिल्कुल ठीक बात है कि कांस्टेंट रेट हमें मिल रहा है, तो ऑप्शन जो है बी हमारा सही हो जाता है। ऑप्शन बी जो है हमारा सही हो जाता है, बिकॉज एक्सेलरेशन यहाँ पे देख सकते हैं कि जी बाई टू एक्सेलरेशन से ये नीचे आ रही है पल्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। सवाल में आपको दिया हुआ है कि एक ब्लॉक है जिसका मास m के बराबर है, मास कितना है m के बराबर, is stationary with respect to the wedge of mass capital M moving with uniform speed v on horizontal surface. समझ में आई बात आपको कि ये वेज एक कांस्टेंट वेलोसिटी v से मूव कर रहा है और इसके ऊपर रखा हुआ है एक मास का ब्लॉक, m मास का ब्लॉक जो स्टेशनरी है। Work done by friction force on the block in time t seconds is equal to, तो टाइम t में आपको पूछा गया है कि कितना वर्क होगा फ्रिक्शन की वजह से। तो पहली बात तो ये है कि ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, तो इसका मतलब ये एक नॉन इनर्शियल फ्रेम नहीं है। तो यदि मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूं इस छोटे से ब्लॉक का, तो इस फ्री बॉडी डायग्राम बनाने पर नीचे की तरफ इस पर फोर्स लग रहा है mg sin थीटा के बराबर और फ्रिक्शन लग रहा होगा पीछे की तरफ, फ्रिक्शन लग रहा है पीछे की तरफ। तो मैं कह सकता हूं कि इस डायरेक्शन में इसके ऊपर लगने वाले सिर्फ दो ही फोर्सेस हैं, इस डायरेक्शन में लगने वाले सिर्फ दो ही फोर्सेस हैं और बाकी फोर्सेस इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हैं, नॉर्मल है इधर और mg cos थीटा है इधर। तो इस डायरेक्शन के फोर्सेस को बैलेंस किया जा सकता है। तो यहां पे मैं लिखूंगा mg sin थीटा जो है वो किसके बराबर आ जाएगा, फ्रिक्शन के बराबर आ जाएगा। और हमें वर्क यदि निकालना है तो वर्क होता है फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट या force into displacement into cos theta. तो यहां पे देखिए टाइम टी में यदि बात करूं तो ये वेज आगे चला जाएगा, वीटी डिस्टेंस आगे चला जाएगा। सिमिलरली मैं कह सकता हूं कि ये जो ब्लॉक है ये भी वीटी डिस्टेंस जो है आगे की तरफ बढ़ जाएगा। तो फोर्स इस डायरेक्शन में है, डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में वीटी के बराबर है। तो यहां पे आप देखिए कि फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में और फोर्स की वैल्यू है बेटा कितनी, mg sin थीटा के बराबर। फ्रिक्शन है मैग्नीट्यूड mg sin थीटा के बराबर है। डिस्प्लेसमेंट इसका है किसके बराबर, डिस्प्लेसमेंट है इसका v इंटू टी के बराबर। और एंगल की यदि बात करें तो एंगल हमें दिया हुआ है ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन थीटा के बराबर, तो ये थीटा है बेटा, तो ये भी हो जाएगा आपके पास थीटा के बराबर, ये भी हो जाएगा थीटा के बराबर। और ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा आपके पास 180 माइनस थीटा के बराबर, 180 माइनस थीटा के बराबर। तो मैं यहां पे लिखूंगा फोर्स कितना है mg sin theta into displacement का मैग्नीट्यूड कितना है vt के बराबर into cos of 180 minus theta, cos of 180 minus theta यहां पे मैं लिख देता हूं। अब आप जानते हैं कि cos of 180 minus theta की यदि बात करें, cos of 180 minus theta की ASTC, तो यहां पे माइनस cos थीटा मुझे मिलने वाला है, तो आपको यहां से मिलेगा minus of mg sin theta cos theta और यहां पे आ जाएगा आपके पास vt। अब यहां sin थीटा cos थीटा है तो 2 से मल्टीप्लाई 2 से डिवाइड करना मेरा कर्तव्य है। तो यहां से 2 sin थीटा cos थीटा हमारे पास बन जाता है sin 2 थीटा, तो आपको मिल जाता है minus m g by two sine two theta sine two theta और यहां पे आ जाता है आपके पास vt की वैल्यू, यहां पे आ जाता है vt, यहां पे आ जाता है vt। तो हमें वर्क डन बाय फ्रिक्शन मिल जाता है विच शुड बी नेगेटिव, क्योंकि दिख रहा है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में ऑब्ट्यूस एंगल बन रहा है, तो नेगेटिव आना ही आना था। तो minus m g by two V T sine two theta हमारे पास आंसर आ जाता है, answer number B, answer number B.